Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, प्रेगनेंसी में खान पान की बात करूं तो सूखे मेवे और नट्स सर्दियों के दिनों में खान पान में लिए जाते हैं और ये हेल्दी भी माने जाते हैं। लेकिन अक्सर गर्भवती महिलाओं के मन में मूंगफली को लेकर एक कंफ्यूजन बना रहता है कि उन्हें इसका सेवन करना चाहिए या नहीं। इसका कारण दोस्तों ये है क्योंकि मूंगफली से जुड़ी हुई समस्या होती है वो है एलर्जी की, क्योंकि दोस्तों कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान मूंगफली खाने से एलर्जी की समस्या बन जाती है और ये एलर्जी बेहद गंभीर समस्याओं का भी कारण बन सकती है। वैसे खाद्य पदार्थ जिन्हें खाने से एलर्जी हो सकती है इस दौरान, उसमें दूध, अंडे और इसके बाद तीसरा नंबर मूंगफली का आता है और यही वजह है कि इस दौरान एलर्जी के डर से गर्भवती महिलाएं मूंगफली का सेवन करने से घबराती हैं, डरती हैं। आपको दोस्तों जानकर हैरानी भी होगी कि लगभग एक चौथाई गर्भवती महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान एलर्जी का अनुभव होता है। कई तरीके की एलर्जी ऐसी भी होती है जो garbhawastha के दौरान बढ़ जाती है, जबकि कुछ महिलाओं के परिवार में ही एलर्जी की समस्या कॉमन होती है। तो दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आप मूंगफली खा रही हैं और आपको एकदम से एलर्जी होना स्टार्ट हो गई है तो आप इसका सेवन तुरंत बंद कर दें। वैसे आपको दोस्तों बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान मूंगफली खाने के बहुत सारे फायदे होते हैं। आइए जानते हैं कौन-कौन से वो फायदे होंगे। तो इसमें होता है हेल्दी फैट। गर्भवती महिलाओं को अपने आहार में प्रेगनेंसी के दौरान हेल्दी फैट को शामिल करना होता है, खासकर इसलिए क्योंकि इससे बच्चे के विकास में बहुत ज़्यादा योगदान मिलता है। इसके अलावा हेल्दी फैट प्लेसेंटा की ग्रोथ में भी काफ़ी मददगार होता है और समय से पहले बच्चे का जन्म का जोखिम जो होता है उसे भी कम करता है और जन्म के समय बच्चे के स्वस्थ वजन को भी सुनिश्चित करता है। तो मूंगफली का मक्खन या फिर पीनट बटर जो होता है हेल्दी फैट की श्रेणी में आता है और ये बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के साथ ही माँ और बच्चे को हेल्दी फैट प्रदान करने में भी काफी मददगार होता है। दोस्तों, मूंगफली में फोलेट भी काफी अच्छी मात्रा में होता है। दोस्तों, garbhawastha के दौरान गर्भवती महिलाओं को फोलेट की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, खासतौर पे प्रेगनेंसी के शुरुआती टाइम में, क्योंकि दोस्तों फोलेट जो होता है बच्चे के स्वास्थ्य और बच्चे के विकास में काफी ज्यादा योगदान देता है। विशेषज्ञों के अनुसार दोस्तों 100 ग्राम मूंगफली में आपकी दैनिक जरूरत के हिसाब से लगभग 60% तक फोलेट पाया जाता है। तो प्रेगनेंसी की पहली तिमाही के दौरान मूंगफली और पीनट बटर के सेवन की विशेष सलाह भी दी जाती है ताकि बच्चे का वजन और विकास अच्छी तरीके से और बेहतर तरीके से हो। दोस्तों, इस दौरान मूंगफली खाने के फायदों में प्रोटीन की बात करूं तो मूंगफली से प्रोटीन भी आपको अच्छी मात्रा में मिलता है और प्रोटीन जो होता है इस दौरान गर्भ में पल रहे शिशु के विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो प्रोटीन की कमी आपके शरीर में ना हो, इसलिए आप इस दौरान मूंगफली का सेवन जरूर करिए। दोस्तों, मूंगफली जो होती है वो मूड स्विंग को रोकने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती है। garbhawastha के दौरान बहुत सारी महिलाओं को मूड स्विंग का अनुभव होता है, मूड स्विंग की परेशानी होती है। ऐसे में होता क्या है कि कभी आप खुश मिजाज रहती हैं तो कभी आप एकदम से इमोशनल हो जाती है, भावुक हो जाती हैं या फिर एकदम से रोने लगती हैं, आंसू बहाने का मन करने लगता है। तो ये सब मूड स्विंग होने की वजह से होता है। तो आप चाहे तो मूंगफली का सेवन करके अपने मूड से जुड़ी हुई इन समस्याओं को दूर कर सकती हैं।
क्योंकि दोस्तों मूंगफली में ट्रिप्टोफैन होता है और ये एक तरीके का ज़रूरी अमीनो एसिड होता है और ये amino acid happy hormone serotonin के उत्पादन में मददगार होता है। तो मूड स्विंग की समस्या से बचने के लिए और डिप्रेशन को दूर भगाने के लिए मूंगफली एक अच्छा उपाय है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान मूंगफली खाने से आपको फाइबर भी मिलता है और आयरन भी मिलता है। प्रेगनेंसी में कब्ज की समस्या आए महिलाओं में बहुत ज़्यादा देखी जाती है और मूंगफली जो फाइबर से भरपूर होती है, इसे अगर आप अपने डाइट में शामिल करती हैं तो पाचन और मलत्याग से जुड़ी हुई समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी, कब्ज की दिक्कत आपकी दूर हो जाएगी। इसके अलावा garbhawastha के दौरान आपके शरीर को आयरन की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है ताकि वो बच्चे की ग्रोथ में मदद करने के लिए अधिक खून का निर्माण कर सके। लेकिन अगर आपके शरीर में आयरन की और खून की कमी हो जाए तो एनीमिया का खतरा भी हो जाता है। इसलिए मूंगफली खाएं जो कि आयरन से भरपूर होती है और ऐसे में आप प्रेगनेंसी के दौरान एनीमिया जैसी समस्या से बच सकती हैं। प्रेगनेंसी में मूंगफली खाने के दोस्तों इतने सारे फायदे हैं, बशर्ते आपको इससे खाने से एलर्जी ना हो। इसके नुकसान की अगर बात करूं दोस्तों तो प्रेगनेंसी के दौरान मूंगफली खाने के कुछ खास नुकसान आपको नहीं होते हैं, लेकिन हाँ ऐसा है कि अगर आप बहुत ज़्यादा वजनी है और अगर आप हेल्दी फैट इसे ले रही हैं तो ये आपके वजन को और ज़्यादा बढ़ा देता है। तो अगर आप पहले से ही मोटापे के शिकार हैं, गर्भवती हैं, तो आप इस दौरान मूंगफली का सेवन बहुत ही सीमित मात्रा में करें। अगर आपको पेट में सूजन या फिर गैस्ट्रोस्टाई या पाचन से जुड़ी हुई समस्याएं या फिर किसी पाचन से जुड़ी किसी और तरीके की समस्या हो तो भी आपको मूंगफली का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके पेट की समस्याएं और पेट में इन्फ्लेमेशन की समस्या ज़्यादा हो सकती है। अगर आपको किडनी में स्टोन की समस्या है तो भी आपको दोस्तों इस दौरान मूंगफली नहीं खानी चाहिए। अदरवाइज मूंगफली खाना garbhawastha के दौरान बिल्कुल सुरक्षित होता है और इसके बहुत सारे फायदे आपको अपनी garbhawastha में मिलते हैं। तो ये जानकारी थी दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान मूंगफली खाने के संबंध में। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर करिएगा। हमारे इस चैनल वन इन्फॉर्मेशन में नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching. फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा अपना।